साथियों, आज देश आत्मन निर्भर भारत के लक्ष और संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है। हमारी एस्पिरेशन का हिस्सा बन चुका है। जब हम आत्मन निर्भर भारत के बात करते हैं, तो लक्ष सिरफ फिजिकल या मट्रीरियल सिरल प्रिलाइंस तक ही सिमित नहीं है। दाइरा भी व्यापक है, उसमें गहराई भी है, उसमें उंचाई भी है। आत्मन निर्भर राष्ट्र तभी बनता है, जब संसा धनों के साथ साथ सोच और संस्कारों में भी वो आत्मन निर्भर बने। विदेश में एक बार किसी ने स्वामी जी से पूछा था, कि आप ऐसा पहनावा क्यों नहीं पहनते, जिससे आप जेंटलमेन लगें। इस पर स्वामी जी ने जो जवाब दिया, वो भारत के आत्मी विश्वास, भारत के मुल्यों की गहराई को दिखाता है। बड़ी विनम्रता के साथ, उन सज्जन को स्वामी जी ने जवाब दिया, कि आपके कल्चर में एक टेलर जेंटलमेन बनाता है, लेकिन हमारे कल्चर में केरेक्टर ताय करता है, कि कौन जेंटलमेन है। आत्म, निर्भर, सोच और समस्कारों का निर्नाएं ये केंपस बनाते हैं, आप जैसे युवा साथी बनाते हैं, साथियों, देश का युवा ही दुनिया भर में ब्रांड इंडिया का ब्रांड एम्बेसेडर्स है। हमारे युवा भारत के कल्चर और ट्रेडिशन का प्रतिनिदित्व करते हैं। इसलिए आप से अपेक्षा सिर्फ भारत की पुरातन पहचान पर गर्व करने भरकी ही नहीं हैं। बलकि 21 सदी में भारत की नई पहचान गड़ने की भी है। अतीत में हमने दुनिया को क्या दिया ये याद रखना और ये बताना हमारे आत्मविश्वास को बढ़ाता है। इसी आत्मविश्वास के बल पर हमें बविश्व पर काम करना है। भारत 21 सदी की दुनिया में क्या कॉंट्रिबूट करेगा। इसके लिए इनोवेट करना हम सभी का दाई तो है।